हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। मैं हूं आपका दोस्त शाहिद। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कल के लिए तीन बेस्ट intraday stocks के बारे में बताने वाला हूं, जिसमें से हमारा पहला स्टॉक है आरती इंडस्ट्रीज। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा इसने डबल टॉप पैटर्न यहाँ पे बनाया था और वहाँ से इसका रिवर्स ट्रेंड शुरू हो चुका था, बियरिश ट्रेंड, और यहाँ पे ये बियरिश पैटर्न बना रहा है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिखा है ट्रेंड कंटिन्यू कंटिन्यूएशन, मतलब जो इसका डाउन ट्रेंड है वो यहाँ पे कंटिन्यूएशन रह सकता है। जैसे मैंने यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन बनाई हुई आप देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ से नीचे आके ये देखिए ऊपर तक चला गया था, फिर हॉरिजॉन्टल लाइन ब्रेक होने के बाद फिर सेम ट्रेंड यहाँ पे बन रहा है। अगेन ये हॉरिजॉन्टल लाइन ब्रेक होने के बाद यहाँ तक स्टॉक नीचे आ सकता है। तो ऐसे में हम लोग इस स्टॉक में शॉर्ट सेलिंग करके मुनाफा बना सकते हैं। तो हमने बस वेट करना है ये नीचे वाली हॉरिजॉन्टल लाइन ब्रेक होने का, यहाँ से हम लोग इसमें शॉर्ट सेलिंग कर सकते हैं। मैं अभी आपको इसके लेवल्स बता देता हूँ। दोस्तों, इस स्टॉक के लेवल्स बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब तक आपने हमारे फ्री टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लीजिए, जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस फ्री टेलीग्राम ग्रुप में आपको डेली फ्री में ऑप्शन ट्रेडिंग की कॉल और अदर इंफॉर्मेशन मिल जाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप है। इसमें मैंने आज कॉल दिया था बैंक निफ्टी 52,500 का पुट ऑप्शन। कॉल देने के बाद मैंने बताया था कि कोई भी कॉल साइड के पोजीशन मत बनाइए, मार्केट तो ऊपर जा रहा है लेकिन ये एक ट्रैप हो सकता है और शार्प फॉल यानी ज़्यादातर ज़्यादा नीचे जाने के मार्केट के बहुत ज़्यादा चांसेस है। वैसे ही हुआ, नौ बज के बावन मिनट पे मैंने ये मैसेज किया था। यहाँ से निफ्टी में 300-400 पॉइंट का फॉल दिखाई दिया है और हमारा जो ट्रेड था वो भी एक्टिवेट हो चुका था। आप देख सकते हैं 425 पे बैंक निफ्टी का ट्रेड, और ये 470 तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, ये बाद में 800 से भी ऊपर चला गया था। इतनी हाई एक्यूरेसी ट्रेड्स आपको हमारे फ्री टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएंगे, तो जल्दी से ज्वाइन कीजिए। ज्वाइन करने के लिए बस आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आना होगा, यहाँ पे आपको फ्री टेलीग्राम ग्रुप की लिंक मिल जाएगी, इस पर क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं आरती इंडस्ट्रीज की। तो इस स्टॉक में शॉर्ट सेलिंग कर सकते हैं फाइव फिफ्टी नाइन रुपीज़ के नीचे जब ये स्टॉक जाएगा तब तब आपने इसका पहला टारगेट रखना है फाइव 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 यानी कि पाँच सौ पचपन रुपये का। सेकेंड टारगेट होगा पाँच सौ तिरपन रुपये का। स्टॉप लॉस आपने इसमें रखना है पाँच सौ चौंसठ रुपये का। ये था हमारा पहला स्टॉक। अब मैं आपको हमारे सेकेंड स्टॉक के बारे में बताता हूँ। दोस्तों, कल के लिए जो हमारा सेकेंड स्टॉक है उसका नाम है ग्रॉप टी। आप यहाँ पे पैटर्न देख रहे होगे, असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बनाते हुए इसने बहुत ही लंबा कंसोलिडेशन जोन भी बनाया था और आज हमें यहाँ पे ब्रेकआउट देखने मिला है, वो भी इतनी बड़ी ग्रीन कैंडल के साथ। साथ ही नीचे अगर आप वॉल्यूम की कैंडल देखोगे, वो भी कैंडल इन पहले सभी कैंडल से बड़ी हमें दिखाई दे रही है। तो ये बहुत ही अच्छा ब्रेकआउट है, इसमें भी हम कल ट्रेड कर सकते हैं। इसके लेवल्स मैं आपको बता देता हूँ। और दोस्तों, अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हैं, आपको एक ट्रेडिंग अकाउंट चाहिए जिसमें आप ट्रेडिंग कर पाओ और जिसका user interface भी बिल्कुल सिंपल हो, तो आप Upstox में अकाउंट ओपन कर सकते हो बिल्कुल फ्री में, अकाउंट ओपनिंग की कोई भी चार्जेस नहीं है और एनुअल मेंटेनेंस चार्जेस भी आपको नहीं लगेंगे। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अगर आप आओगे तो यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी अकाउंट ओपनिंग की। इस लिंक पे जाके आप लोग पाँच मिनट में ही अकाउंट ओपन कर सकते हो। अब हम बात करते हैं ग्रॉप टी के बारे में। तो दोस्तों इस स्टॉक में आप एंट्री ले सकते हो pre trading session strategy का यूज़ करके। तेरह सौ बीस से तेरह सौ पचास रुपये के बीच में स्टॉक के ओपन होने के चांसेस है। अगर आपको pre trading session strategy के बारे में पता नहीं है तो मैं आपको बता दूं कि इस स्ट्रैटेजी का यूज़ करके आप लोग सुबह के नौ बज के सात मिनट पे ही स्टॉक में एंट्री ले सकते हो। इसका मैंने लाइव ट्रेडिंग करके बताया हुआ है, आपको उस वीडियो की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप चेकआउट कर सकते हो। और इस रेंज में ओपन होने के बाद आपने इसको ओपन रेट में बाय कर लिया तो उस रेट से दस रुपये ऊपर का आप इसमें पहला टारगेट रख सकते हो, बीस रुपये ऊपर का आप इसमें सेकंड टारगेट बना के रख सकते हो। स्टॉप लॉस आपने रखना है उस रेट से दस रुपये नीचे का। तो ये था सेकेंड स्टॉक। अब हम बात करते हैं थर्ड स्टॉक के बारे में। दोस्तों थर्ड स्टॉक से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमारा ऑप्शंस ट्रेडिंग के लिए एक प्रीमियम ग्रुप भी है जिसमें हम डेली तीन से आठ कॉल्स में ट्रेड करते हैं। और आज जो मैंने कॉल्स बताए थे उनका परफॉर्मेंस मैं आपको बताना चाहूँगा। टोटल चार कॉल्स आज मैंने दिए थे, चार के चार कॉल्स सही रहे थे हमारे। मैं आपको बताता हूँ, ये देखिए पहला कॉल दिया था मैंने बैंक निफ्टी बावन हज़ार पाँच सौ का पुट ऑप्शन, जिसमें चार सौ पच्चीस के ऊपर एंट्री बताई थी मैंने और चार सौ पैंतालीस, चार सौ पैंसठ, पाँच सौ ही तीन टारगेट दिए थे। तो दोस्तों इन इस कॉल का हम परफॉर्मेंस देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे ट्रेड एक्टिवेट हो चुका था, आप देख सकते हैं चार सौ पच्चीस से ये चार सौ सत्तर तक चला गया था। दो टारगेट हमारे कंप्लीट हो चुके थे। उसके बाद सेकेंड कॉल मैंने दिया था निफ्टी में, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं निफ्टी पच्चीस हज़ार सात सौ पचास का पुट ऑप्शन बाय करने के लिए कहा था वन नाइन्टी फाइव पर, दो सौ दस, दो सौ पच्चीस और दो सौ चालीस ये तीन टारगेट बताए थे। यहाँ पे आप देख सकते हो निफ्टी वाला ट्रेड एक्टिवेट हो चुका था, 195 से ये 250 तक चला गया था। हमारे तीनों टारगेट यहाँ पे सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुके थे। इसके बाद थर्ड कॉल मैंने बताया था आईशेयर मोटर के बारे में, 4800 का पुट ऑप्शन बाय करना था सौ रुपये में। ये देखिए सौ रुपये से आप देख सकते हैं एक सौ सात तक चला गया था हमारे पहले टारगेट के करीब। तो यहाँ पे मैंने प्रॉफिट बुक करने के लिए कहा। उसके बाद एक सौ नौ से एक सौ पंद्रह तक भी चला गया था, दो टारगेट हमारे कंप्लीट हो चुके थे। और जो चौथा कॉल था हमारा, मतलब लास्ट कॉल आज का, तो वो ये रहा बैंक निफ्टी बावन हज़ार पाँच सौ का पुट ऑप्शन पाँच सौ पंद्रह के ऊपर एंट्री बताई थी। ये देखिए पाँच सौ पंद्रह से पाँच सौ पैंसठ चला गया था। दो टारगेट यहाँ पे भी हमारे कंप्लीट हो चुके थे। तो आज का परफॉर्मेंस आप यहाँ पे देख सकते हो। उसी के साथ साथ मैंने जैसे यहाँ पे आपको बताया कि आज मैंने यहाँ पे वार्न भी किया था सभी को कि कॉल ऑप्शन के साइड कोई पोजीशन मत बनाइए, आप फंस सकते हो। वैसे ही हुआ मार्केट, जैसे मैंने यहाँ पे बताया था sharp fall can expected, sharp fall यानी बहुत ज़्यादा मार्केट नीचे गिर सकता है, वैसे ही हुआ मार्केट यहाँ से नीचे चला गया। तो आपको ऐसे भी सभी इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे इस ग्रुप में मिल जाएंगे। यहाँ पे आप देख सकते हो आज के कॉल्स का परफॉर्मेंस। हम इंडेक्स की कॉल्स यानी निफ्टी बैंक निफ्टी में दो लॉट्स में ट्रेड करते हैं और स्टॉक ऑप्शन की कॉल में एक लॉट में ट्रेड करते हैं। तो पहले कॉल में बारह सौ का प्रॉफिट हुआ था, सेकेंड कॉल में दो हज़ार दो सौ पचास का प्रॉफिट, थर्ड कॉल में बारह सौ पच्चीस रुपये का प्रॉफिट और लास्ट कॉल में बारह सौ रुपये का प्रॉफिट। इस तरह से आज का टोटल प्रॉफिट बना है पाँच हज़ार आठ सौ पचहत्तर रुपये का। यहाँ पे आप देख सकते हो अक्टूबर मंथ का परफॉर्मेंस, एक अक्टूबर को तीन हज़ार तीन सौ पचहत्तर का प्रॉफिट हुआ, दो अक्टूबर को छुट्टी थी स्टॉक मार्केट को और तीन अक्टूबर को पाँच हज़ार आठ सौ पचहत्तर का। इस तरह से अभी हम लोग नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये के प्रॉफिट में चल रहे हैं। पिछले मंथ्स के प्रॉफिट भी आप यहाँ पे देख सकते हो। अगर आपको ये ग्रुप ज्वाइन करना है तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके मुझे Instagram पे भी कांटेक्ट कर सकते हो और Telegram पे भी कांटेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने मेरी आईडीज दी हुई है। उसके बाद दोस्तों सेकेंड ग्रुप है हमारा जीरो हीरो ग्रुप। इसमें आपको इंडेक्स एक्सपायरी स्पेशल कॉल दिए जाते हैं। इसमें पहला कॉल आज मैंने दिया था निफ्टी पच्चीस हज़ार तीन सौ पचास का पुट ऑप्शन, तीस में ट्रेड एक्टिवेट हो, हो चुका था, वहां से ऊपर चला गया था थोड़ा बहुत, फिर नीचे आने लगा तो मैंने पच्चीस रुपये में ट्रेड में एग्जिट लेने के लिए कहा, तो सिर्फ पाँच पॉइंट का यहाँ पे लॉस हमारा चल रहा था। उसके बाद सेकंड कॉल फिर मैंने दिया निफ्टी पच्चीस हज़ार तीन सौ का पुट ऑप्शन, ये पचास में ट्रेड एक्टिवेट हो, हो चुका था और छियासठ तक चल के पहला टारगेट यहाँ पे कंप्लीट हो चुका था। तो यहाँ पे हमारा पहले कॉल का लॉस कवर होके ग्यारह पॉइंट का प्रॉफिट बन चुका था जीरो हीरो कॉल में। लेकिन ये पहला कॉल जो हमने एग्जिट लेने लगाया, बाद में इसने हंड्रेड रुपीज़ भी क्रॉस कर लिया था, इतना ज़्यादा मार्केट नीचे गिरा। बट आज हमने लॉस तो बनाया नहीं, इसमें छोटा सा प्रॉफिट तो ज़रूर हुआ है हमारा। इसके पहले के प्रॉफिट्स आप देख सकते हो, जैसे एक तारीख को बैंक निफ्टी का कॉल सत्तर से एक सौ तैंतीस चला गया था। उसके पहले का कॉल आप देख सकते हो बैंक एक साठ से सेवेंटी सिक्स चला गया था। उसके पहले आप देख सकते हो, ये देखिए <clears throat> निफ्टी छब्बीस हज़ार एक सौ पचासी चालीस रुपये से ये देखिए 85 तक चला गया था। कैपिटल यहाँ पे भी डबल हो चुका था। इस तरह के कॉल्स भी आपको अगर जीरो हीरो के चाहिए तो आप ये ग्रुप हमारा ज्वाइन कर सकते हो। अब हम थर्ड स्टॉक के बारे में जानते हैं। दोस्तों कल के लिए जो हमारा थर्ड स्टॉक है उसका नाम है वेदांता यानी वेद एल। आपको यहाँ पे दिख रहा है ब्रेकआउट हो चुका है, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा है ब्रेकआउट डन, रिटेस्ट हो सकता है या फिर बुल रन कंटिन्यूस हो सकता है। मतलब यहाँ से रिटेस्ट के लिए फिर से रिटर्न आके इस जोन के पास आ सकता है जो इसका अभी सपोर्ट जोन बन गया है, या फिर यहीं से ऊपर चला जा सकता है। दोनों इसमें पॉसिबिलिटीज है, क्योंकि आज इतना ज़्यादा मार्केट गिरने के बाद भी आप देख सकते हो कैंडल में इसने थोड़ा सा ही नीचे क्लोजिंग दिया है, ज़्यादा गिरावट इस स्टॉक में देखने नहीं मिली है। मतलब ये स्ट्रांगली इसको होल्ड किया है बायर्स ने, तो इसमें भी हम कल ट्रेड कर सकते हैं। इसमें दो एंट्री और दो टारगेट हो गए। तो इसमें आप लॉन्ग पोजीशन बना सकते हो। जब ये स्टॉक पाँच सौ चौदह रुपये क्रॉस करेगा तब तब आप इसका पहला टारगेट बना के रख सकते हो पाँच सौ सत्रह रुपये का। सेकेंड टारगेट होगा आपका पाँच सौ बीस रुपये का। स्टॉप लॉस आपने रखना है पाँच सौ ग्यारह रुपये का। ये था लॉन्ग पोजीशन की एंट्री और टारगेट। अब मैं आपको शॉर्ट सेलिंग की बता देता हूँ। शॉर्ट सेलिंग आप इसमें कर सकते हो पाँच सौ नौ रुपये के नीचे जब ये स्टॉक जाएगा तब पाँच सौ छः रुपये आपका पहला टारगेट होगा, पाँच सौ चार रुपये आप इसका सेकेंड टारगेट रख सकते हो। स्टॉप लॉस आपने बनाए रखना है पाँच सौ बारह रुपये का। तो ये थे वो तीन स्टॉक जिसमें आप लोग ट्रेड करके अच्छा मुनाफा बना सकते हो दोस्तों।
अब दोस्तों जो stocks मैंने आज सजेस्ट किए थे उनका परफॉर्मेंस बताना चाहूँगा। यहाँ पे आप टोटल छः stocks देख रहे हो, जिसमें से पहले तीन stocks मैंने प्रीमियम ग्रुप में दिए थे, इंट्राडे प्रीमियम ग्रुप, और नीचे के तीन stocks मैंने यूट्यूब वीडियो में बताए थे, जिसमें से पहला स्टॉक हरक्यूलिस जो मैंने बताया था छः सौ छप्पन रुपये के ऊपर एंट्री प्रीमियम ग्रुप में, वो ट्रेड एक्टिवेट नहीं कर पाया। ये देखिए सात सौ बयालीस ही इसका हाई है, सॉरी ये तो अपर सर्किट लिमिट है, आप यहाँ पे देख सकते हैं हाई कितना है छः सौ पचपन, और मैंने कहा था छः सौ छप्पन के ऊपर लेना है, इसलिए स्टॉक में ट्रेड एक्टिवेट नहीं हो पाया, तो इसमें एंट्री नहीं लेनी थी। एसीएल की बात करें तो एसीएल स्टॉक आज हमारा फेल हुआ था, क्योंकि ये ओपन तो करेक्ट हुआ नव्यानवे रुपये चालीस पैसे में इस रेंज में, लेकिन वहां से नीचे गिर गया, जैसे कि आपको पता था मार्केट ओपन होने के बाद नीचे गिर गया था। तो दो stocks में से एक में ट्रेड एक्टिवेट नहीं हो पाया था, एक स्टॉक फेल हुआ था, इसलिए मैंने आईटीडी सीमेंटेशन स्टॉक दिया था छः सौ पच्चीस रुपये में बाय करने के लिए। ये स्टॉक हमारा इतना शानदार रहा था, आप देख सकते हैं छः सौ पच्चीस से छः सौ छब्बीस, छः सौ सत्ताईस रुपये तो चला गया, और बाद में आप देख सकते हो ये क्लोज हुआ है छः सौ पैंतालीस रुपये पैंतीस पैसे पे, मतलब इतना ऊपर, और ये ट्वेंटी परसेंट के अपर सर्किट पे क्लोज हुआ है। तो इसने हमारा सारा लॉस तो कवर ही कर दिया, साथ ही साथ हमें पाँच से सात परसेंट का यहाँ पे मुनाफा बना के दिया है, और हो सकता है कल भी ये स्टॉक थोड़ा बहुत ऊपर ही ओपन हो। अब हम बात करते हैं यूट्यूब के stocks के परफॉर्मेंस की। तो एस बी आई कार्ड मैंने यूट्यूब वीडियो में सजेस्ट किया था, सात सौ छियासठ रुपये के नीचे एंट्री बताया था, तो इसमें ट्रेड एक्टिवेट हो चुका था। सात सौ साठ का इसने टारगेट भी कंप्लीट कर लिया और सात सौ पैंतालीस रुपये तक नीचे आ गया था। और ये लास्ट के दो stocks ट्रेड एक्टिवेट नहीं कर पाए। पेट्रोनेट में तीन सौ चालीस के नीचे शॉर्ट सेल करने के लिए कहा था, लेकिन तीन सौ चालीस के नीचे ये स्टॉक गया ही नहीं। और प्लस सिक्योरिटीज में मैंने एक सौ तिरासी के ऊपर बाय कहा था, लेकिन ये एक सौ अड़सठ तक ही जा पाया, तो इसमें भी ट्रेड नहीं लेना था। तो ये थे आज का परफॉर्मेंस। वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू सो मच.